भारत सिर्फ हमारा घर नहीं है, ये हर संभव तरीके से शांदार और अध्भुत हैं, लेकिन क्या आप इन में से कुछ हैसे तथे जानते हैं, जो आपको हैरान कर देंगे? और जैसा कि हमारे पी-म मोदी ने कहा है, लोकल के लिए वोकल बनना है, आईए लोकल के लिए वोकल बने, आईए इन आश्चरे जनक तत्यों को जाने और जहां भी हम जाएं, उनके साथ मुखर रहें क्या आप जानते हैं कि हमारे हर साल दो इंच लंबा हो जाता है? और ये कोई चमतकार या जादू नहीं है, बलकि इसमें विज्ञान शामिल है हमारे का निर्मान करने वाली टेक्टॉनिक प्लेटें अभी भी खिसक रही हैं, जिससे इसकी उँचाई अधिक हो रही है इसलिए जैसे जैसे टेक्टॉनिक दबाव के कारण परवच श्रिंक लाएं उची होती जाती हैं, वैसे वैसे यह अपने ही भार से नीचे गिरती जाती है यह गिरावट हिमालय को चौडाई में भी बढ़ने की अनुमती देती है खैर, अब यह कुछ गंभीर विज्ञान है क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे उचा डागघर भारत में है? 1774 में शुरू हुआ यह डागघर स्पिठी घाटी के हिकिम गाम में स्थित है और 15,550 वीट की उचाई पर स्थित है क्या आप जानते हैं कि भारतिय रेलवे से प्रतिदिन यात्रा करने वाले लोगों की संख्या आस्ट्रेलिया की पूरी जन संख्या के बराबर है? और वह लगभग 23 मिलियन लोग प्रतिदिन है? क्या आप जानते हैं कि महाराष्ट्र चे पवित्र गाम शनिसिगनापुर में घर तो हैं लेकिन दर्वाजे ही नहीं है जहां हर दिन 40,000 से ज्यादा श्रद धालू आते हैं इस गाम में ऐसे घर हैं जिन में न तो दर्वाजे हैं और नहीं ताले उनका मानना है कि भगवाण शनि उन्हें किसी भी विपत्ती से बचाएंगे और वे हर रात खुले घरों में शानती से सोतें क्या आप जानते हैं कि वे वाइर जो मुंबई की सुन्दर बांदरा वाली पुल को पृतवी की परिधि के बराबर रखते हैं ऐसा माना जाता है कि एक स्टील का वायर 900 टन वजन संभाल सकता है और पूरे पुल का वजन 50,000 अफ्रीकी हाथियों के वजन के बराबर है आश्चर्य है कि इस राक्षस को बनाने में उन्हें कितना समय और क्या प्रयास लगे होंगे क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा देखी जाने वाली जगे पंजाब का स्वर्ण मंदिर है हाँ, अमरित सर के इस पवित्र मंदिर में प्रति दिन एक लाख शद धालू आते हैं और इसके लिए इसे World Book of Records से मान्यता प्राप्थ है क्या आप जानते हैं कि मिजोरम में एक आदमी का दुनिया का सबसे बड़ा परिवार है जिसमें 181 सदस्य है जिसमें 49 पत्नियां, 14 बच्चे, 14 बहुएं और 33 पोते-पोतियां है जियोना चाना मिजोरम के बखतांग गाव में अपनी 100 कमरों की हवेली में शान से रहते हैं क्या आप जानते हैं कि नई दिल्ली में एक ऐसा गाव है जिसे उसके बाहुबलियों के कारण बाउंसर गाव कहा जाता है और असोला फतेपुर बेली नाम के इस काम में कुछ चंद नहीं बलकि पुरे 300 बाहुबली हैं जो राजधानी के आसपास के बार और क्लबों में काम करते हैं क्या आप जानते हैं कि इसरो के और्बिटिंग मिशन की लागत हॉलिवुड की लोकप्रिय विज्ञान कथा ग्राविटी लागत से कम है आसकर पुरसकार विजटा फिल्म की लागत मंगलियान के पूरे बजट से 26 मिलियन डालर अधिक है क्या आप जानते हैं दुनिया का एक मात्र तैरता हुआ डागघर भारत में है जी हां श्री नगर की डल जील में एक तैरता हुआ डागघर है जो एक हाउस बोट पर स्कित है और इसके अंदर एक छोटा संग्रहालाई भी है क्या आप जानते हैं कि जब पूर्व प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी ने अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारती ये राकेश शर्मा से पूछा था कि अंतरिक्ष से भारत कैसा दिखता है तो उनकी प्रतिक्रिया में एक प्रसिद्ध देश भक्तिकीर सारे जहां से अच्छा हिंदू सुता हमारा था अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो धम सब पर क्लिक करना न भूले और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें